श्वेता सिंह और आप देख रहे हैं आज तक। आज एक महीना पूरा हो रहा है रूस और यूक्रेन के बीच जो जंग है, और इसीलिए हम अलग अलग अहम मुद्दों पर आज अपनी ये खास मैराथन पेशकश आपके लिए लेकर आए हैं। अगले एक घंटे में हमारे तमाम संवाददाता आपको जमीन से पूरा हाल बताएंगे, लेकिन बड़ी खबर के साथ हम शुरुआत करते हैं, क्योंकि डर इस बात को लेकर पूरी दुनिया को है कि कहीं परमाणु हमला तो नहीं करेगा रूस। अब यूनाइटेड नेशंस तक रूस की यह परमाणु धमकी पहुंची है। रूस की तरफ से यह स्पष्ट कहा गया है कि अगर उस पर खतरा किसी भी तरीके से बढ़ता है तो परमाणु हथियारों से भी संकोच नहीं हो सकता है। यूएन में रूस के उपराजदूत का यह भड़काऊ बयान सामने आया है, जिसमें दुनिया भर के प्रतिबंधों के सामने रूस अभी भी अडिग खड़ा है। NATO ने अगर उकसाया तो परमाणु हमले का अधिकार है, ये रूस की तरफ से कहा गया है। 24 घंटे में दूसरी बार रूस की तरफ से परमाणु हमले की धमकी दी गई है। कल भी क्रेमलिन के प्रवक्ता ने परमाणु धमकी दी थी और यह कहा था कि अगर उन पर खतरा बढ़ता है तो परमाणु हथियारों के इस्तेमाल से उन्हें कोई रोक नहीं सकता है। कीव है केंद्र में, लेकिन एक्शन जो है वो मॉस्को से लेकर यूरोप के दो अलग अलग देशों में इस समय नजर आ रहा है। हमारे तमाम संवाददाता हमारे साथ इस समय जुड़ चुके हैं। गौरव सावंत सीधे पोलैंड से हमारे साथ जुड़ रहे हैं, कीव से राजेश पवार हैं और कुछ ही देर में गीता मोहन हमारे साथ जुड़ जाएंगी मॉस्को से, क्योंकि हर एक जगह पर निगाहें हैं। सबसे पहले राजेश, लेकिन आपसे मैं समझना चाहती हूं कि यूक्रेन में इस समय जमीन की स्थिति क्या है। अगर यूनाइटेड नेशंस अपनी तरफ से आंकड़ा जारी करके कहता है कि ढाई हजार के करीब लोग मारियोपोल में मारे गए हैं, अगर यूक्रेन की तरफ से बार बार ये डर जताया जाता है कि देखिए हमारे शहर के शहर आग के हवाले किए जा रहे हैं, हम क्या करें, तो इस समय की स्थिति समझाइए और कीव में किस तरह का एक्शन आप देख रहे हैं वो भी बताएं।
देखिए, इस वक्त सारी निगाहें ब्रसेल्स के ऊपर हैं, बेल्जियम की राजधानी, जो NATO का हेडक्वार्टर है और जहां कुछ ही समय बाद NATO देशों की मीटिंग शुरू होनी है, जिसमें जो बाइडन, जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, वो शामिल होंगे। इसके अलावा इंटरेस्टिंग बात यह है कि खबर आई है कि जो यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं ज़ेलेंस्की, वो भी वर्चुअली उस मीटिंग मीटिंग में शामिल होंगे। यूक्रेन NATO का हिस्सा नहीं है, लेकिन वो इस मीटिंग में शामिल होंगे। कारण ये है कि इस मीटिंग का जो मेन मुद्दा है वो रहेगा NATO का डिफेंसिव पोस्चर और यूक्रेन के बारे में NATO क्या कर सकता है आगे फ्यूचर में, उसकी रणनीति। पोस्चर के बारे में बता दूं, अभी जो देश हैं, खासकर बाल्टिक नेशंस हैं, लाटविया, लिथुआनिया, एस्टोनिया और पोलैंड, ये चार देश लगातार ये डिमांड कर रहे हैं कि वहां पे जो सिक्योरिटी है उसको पुख्ता किया जाए, क्योंकि किसी भी वक्त यूक्रेन से अगर आगे युद्ध बढ़ता है यूरोप की तरफ तो ये सबसे पहले अफेक्टेड होंगे। तो ये चार देश बहुत जोर लगा रहे हैं जो NATO के मेंबर हैं कि वहां पर जो है डिफेंसेस को पुख्ता किया जाए, अमेरिका और सैनिक और साजो सामान वहां भेजे।
तो उनका कहना है कि जो पोस्चर है, जो अब तक डिटरेंस पोस्चर था, उसको अभी डिफेंसिव पोस्चर में बदली कर दिया जाए। ये एक मिलिट्री टर्म्स हैं, अर्थ सिर्फ ये है सीधे शब्दों में कि वहां और ज्यादा इक्विपमेंट लगाया जाए, और ज्यादा मिसाइल्स तैनात की जाए और और सैनिक वहां भेजे जाएं। दूसरा बड़ा मुद्दा जो रहेगा वो है यूक्रेन की सुरक्षा का, इस लड़ाई का, कि यूक्रेन को और कितना साजो सामान अवेलेबल किया जाए, कि उन्हें क्या देना है, किस टेक्नोलॉजी का देना है, कितना एडवांस देना है और कितना साजो सामान देना है। दूसरी बात, इसको यूक्रेन में पहुंचाना कैसे है। देखिए, अभी यूक्रेन का जो है समुद्री तट से बिल्कुल रूस ने काट दिया है। किसी भी तरह से कोई सामान समुद्री तट से एंटर नहीं हो सकता, चाहे वो सी ऑफ अजोव हो, चाहे वो ब्लैक सी हो, दोनों तरह से रूस ने, रूसी नेवी ने बिल्कुल ब्लॉकेड कर दिया है यूक्रेन का। किसी भी तरह से वहां से कुछ साजो सामान नहीं आ सकता। एयर पहले ही वो खत्म कर चुके हैं। कोई भी एयरपोर्ट पे अभी कोई जहाज लैंड नहीं कर सकता यूक्रेन में बिना रशियन इंटरवेंशन के। या तो उनके कब्जे में है वो, या उन्होंने उनको बिल्कुल बर्बाद कर दिया है कि वो इस काबिल नहीं है कि वहां जहाज लैंड कर सकें। सो सिर्फ एक तरीका है अंदर इक्विपमेंट भेजने का, वो है लैंड रूट, चाहे वो ट्रेन से भेजें, चाहे वो बड़ी बड़ी गाड़ियों से भेजें। और इन दोनों पे रूस की नजर रहेगी, जो उन्हें कभी भी किसी भी वक्त प्रिसिशन गाइडेड मिसाइल से टारगेट कर सकता है। दूसरा बड़ा जो जो तीसरा जो बड़ा सवाल जो डिस्कस होगा इस NATO मीटिंग में, वो है पोलैंड का। पोलैंड के दो इशू हैं। पहला इशू उनका है, वो बोल रहे हैं कि किस तरह की शांति सेना भेजी जाए यूक्रेन में, ताकि जो वो एड भेज रहे हैं उस जो लोग उसमें इन्वॉल्व उनको बचाया जा सके। लेकिन NATO की इस पोलैंड की इस मांग को अमेरिका ने सिरे से खारिज कर दिया है। अमेरिका ने क्लियर कर दिया है कि कोई भी अमेरिकन सैनिक ऐसी किसी पीस कीपिंग मिशन में इन्वॉल्व नहीं होगा। और मेरा ये मानना है कि NATO के बाकी बचे कुछ देश भी इस पर मोहर लगा देंगे, पोलैंड की इस मांग को स्वीकार नहीं किया जाएगा। दूसरा इशू पोलैंड का है कि जो रिफ्यूजीज आ रहे हैं, अभी 2.2 मिलियन रिफ्यूजीज जो हैं, 22 लाख रिफ्यूजीज पोलैंड के अंदर दाखिल हो चुके हैं। उनका खाना पीना, रहना सहना, एजुकेशन, हर चीज का खर्चा भी पोलैंड उठा रहा है।
हम्म।
लेकिन United Nations High Commission for Refugees, UNHCR भी इसमें काफी बड़ी तादाद में बड़े तरीके से इसमें इन्वॉल्व है। काफी फॉरेन एड आ रही है, millions and millions of dollars वहां आ रहे हैं। लेकिन पोलैंड बोल रहा है कि उसकी अर्थव्यवस्था पे इसका बहुत बुरा असर पड़ रहा है और उसका सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो चरमरा रहा है इतने बड़े बोझ को।
जी, सीधे तौर पर मार यूक्रेन भले ही सह रहा है, लेकिन असर आसपास के देशों पर पड़ रहा है। लेकिन मॉस्को की रणनीति में क्या गीता ये बात शामिल है कि वो युद्ध को यूक्रेन के आगे ले जा सकता है?
देखिए, मॉस्को ने बड़े साफ तरीके से कह दिया है कि यूक्रेन से युद्ध आगे तभी बढ़ेगा अगर NATO फोर्सेस या फिर यूरोपियन कंट्रीज इंडिविजुअली भी यूक्रेन में कदम रखते हैं। Boots on the ground is unacceptable Shweta, और ये मॉस्को का क्लियर मैसेज है NATO और वेस्ट को। तो अगर वो कदम रखते हैं यूक्रेन में तो रशिया मजबूर हो जाएगा यूक्रेन से बाहर निकलने पर। लेकिन अगर वो नहीं रखते हैं तो वो यूक्रेन पर ही कन्फाइंड रहेंगे, क्योंकि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस और फोकस जो अभी यूक्रेन, रूस और बाकी सब देश भी दे रहे हैं वो निगोशिएशंस पर है, जहां पर रूस ने साफ कह दिया है कि न्यूट्रलिटी क्लॉज बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की ने अभी तक उस पर कोई कमिटमेंट नहीं दिया है, तो जब तक बात वहां पर आगे नहीं बढ़ती है ऐसे सीज फायर नहीं होने वाला और ऐसी ही बमबारी चलती रहेगी। लेकिन रूस का यूक्रेन से आगे बढ़ने का मकसद नहीं है, और अगर होता तो तभी होगा जब NATO या फिर वेस्टर्न एलाइज यूक्रेन में घुसे।
लेकिन गौरव, ये डर बना हुआ है, ये डर उन सभी देशों में बना हुआ है, खासकर पोलैंड में तो और भी ज्यादा, क्योंकि महज 9 किलोमीटर दूर वहां पर जब मिसाइलें दाग दी गई थी रूस द्वारा, तो उसके बाद और ज्यादा चौकसी वहां बढ़ाई गई। और अब आपकी ये रिपोर्ट है कि वहां पर अमेरिका की ओर से भी हम इस हिसाब से तैनाती देख रहे हैं जो कि एहतियाती तैनाती हम मान सकते हैं।
और ये बहुत बड़ी तैनाती है श्वेता, जो यहाँ पर मोकरे जामोश के इलाके में की गई है। अमेरिकन बूट्स ऑन ग्राउंड यहाँ पोलैंड में उनकी संख्या बढ़ाई जा रही है, उनके जो अस्त्र शस्त्र है यहाँ उनको तैनात किया जा रहा है, क्योंकि ये पोलैंड में ये डर है कि ये लड़ाई अगर आगे बढ़ी तो सबसे पहले पोलैंड पर ही इसका असर पड़ेगा। क्योंकि अगर आप राजधानी कीव की स्थिति देखें तो यूक्रेन इस समय चरमरा रही है, वहां पर व्यवस्था, वहां पर काउंट टैक्टिकल डिफेंस तो वो करने में सक्षम है, लेकिन स्ट्रेटेजिक तौर पर कितने समय तक वो रह पाएंगे। आप मारियोपोल को देखिए, रूस की सेना इस समय मारियोपोल शहर में है। अगर आप खरसन को देखिए, रूस की सेना वहां मौजूद है। आप डॉनबास से पूरा इलाका अगर आप देखें तो डॉनबास से लेकर क्रीमिया तक जो रूस एक पूरा कॉरिडोर चाहता था वो उसके कब्जे में आ गया है। लगभग पूरा डॉनबास इस समय रूस के पास है। तो एक बहुत बड़ी विजय के रूप में रूस इसे देखेगा। हालांकि NATO देश ये दावा कर रहे हैं कि रूस के लगभग पंद्रह हजार सिपाही मारे गए हैं, बड़ी संख्या में सिपाही घायल हुए हैं, और इसके बाद भी ये लड़ाई डिसाइसिव विक्ट्री रूस की नहीं हुई है। लेकिन रूस की अगर आप दृष्टि से देखें तो पूरी सुरक्षा राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की की कीव तक सिमट कर रह गई है। अलग अलग भागों से कीव के एयर डिफेंस के लिए सिस्टम्स को लगाया जा रहा है और जो उनके बॉर्डर के इलाके हैं वो कमजोर लगातार पड़ते जा रहे हैं। ऐसे में चाहे आप सी ऑफ अजोव की बात करें या ब्लैक सी की बात करें, वहां पर जो रूसी बेड़े हैं वो समुद्र पर अपना वर्चस्व स्थापित कर रहे हैं। यहां तक कि European Union को यह कहना पड़ा कि जो गेहूं भेजा जा रहा है लगभग 30 लाख लोग जो आंतरिक रूप से विस्थापित हुए हैं यूक्रेन के अंदर, उनके लिए खाना, या फिर जो करीब 22 लाख लोग निकलकर यहाँ पोलैंड आए हैं और देशों में गए हैं, उनके लिए रसद सामग्री जो समुद्री रास्ते से आ रही है, रूस उसे आने नहीं दे रहा है ओदेसा के पोर्ट पर। जमीनी स्थिति इस समय ये है। राष्ट्रपति जो बाइडेन जब यहाँ पहुंचेंगे तो ब्रसेल्स में उनकी बहुत महत्वपूर्ण तीन बैठकें हैं। एक NATO की इमरजेंसी बैठक जिसको राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की भी संबोधित करेंगे, दूसरी European Union की, तीसरी G-7 की बैठक। ये महत्वपूर्ण देश आगे की रणनीति पर चर्चा करेंगे जब परमाणु युद्ध की धमकी दी जा रही है। और श्वेता, ये बहुत बड़ा खतरा है। क्या हम एक तृतीय विश्व युद्ध की ओर आगे बढ़ रहे हैं? जिस तरह से जैविक हथियारों के इस्तेमाल का की बात हो रही है, जिस तरह रासायनिक हथियारों की बात हो रही है, तो क्या न्यूक्लियर केमिकल बायोलॉजिकल वॉरफेयर की स्थिति को हम देख रहे हैं? इस पर जो बाइडेन ने खुद कहा है कि यह बहुत बड़ा खतरा है जिस पर चर्चा होगी। फिर आर्थिक प्रतिबंध किस तरह से लगाए जाएंगे रूस पर आने वाले समय में, जो और कड़े किए जाए, क्योंकि रूस ने भी कह दिया अगर यूरोप को गैस चाहिए तो अब उसे रूबल में पेमेंट करना पड़ेगा। जर्मनी से घबरा रहा है, जर्मनी से ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कह रहा है, तो रूस भी अब पलटवार कर रहा है। और ऐसी परिस्थिति में आगे की रणनीति, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस पोलैंड और यूक्रेन दोनों के लिए, मिलिट्री असिस्टेंस NATO देशों के लिए, चार बैटल ग्रुप्स इस समय यहां पर तैनात किए जा रहे हैं। स्लोवाकिया में, हंगरी में, पोलैंड के आसपास surface to air missiles, Patriot systems, Strela systems जो भेजे जा रहे हैं इस समय जर्मनी से यूक्रेन के अंदर, तो बहुत ज्यादा इस समय सैन्य और सामरिक जो हथियार है वो सब इस पूरे क्षेत्र में तैनात किए जाएंगे। विश्व की एक, एक तरह से रीअलाइनमेंट बहुत जबरदस्त आने वाले दिनों और हफ्तों में हमें दिखेगा श्वेता यहां पर।
राजेश, क्योंकि भले ही उनकी सैन्य गति धीमी रही रूस की, लेकिन उसके जो मिलिट्री ऑब्जेक्टिव्स है ऐसा नहीं है कि वो अचीव नहीं कर पा रहा है उनको, वो अचीव करता हुआ आगे बढ़ रहा है। कीव को लेकर पूरा डिफेंस जरूर स्ट्रांग नजर आ रहा है, लेकिन यूक्रेन किसी भी तरह इस स्थिति में तो नहीं है कि वो युद्ध को की तस्वीर बदल सके या फिर उसका अंजाम पलट सके। बस समय की बात हो रही है, लेकिन इस समय छटपटा यूक्रेन ही रहा है। पूरे में युद्ध उसे ही झेलना है, बाकी सबको तो सिर्फ अपने मन की आशंकाएं फिलहाल झेलनी है और उसकी तैयारियां करनी है।
बिल्कुल सही कहा श्वेता आपने। जितना नुकसान इस युद्ध में हो रहा है, चाहे अमेरिका कितना ही पैसा दे रहा हो, हथियार दे रहा हो, पश्चिमी यूरोप कितना ही हथियार दे रहे हो, पैसा दे रहे हो, उनके लिए मायने नहीं रखता। वो हमेशा हथियार और पैसा देते रहते हैं हर जगह, चाहे वो सीरिया हो, लीबिया हो, इराक हो, कहीं भी हो। लेकिन जो लोग मर रहे हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज हो रहा है, आप ये मान के चलें यूक्रेन इस वक्त कम से कम दस साल पीछे धकेल दिया गया है डेवलपमेंट के हिसाब से, इनकी अर्थव्यवस्था के हिसाब से। इसको उभरने में बहुत बहुत लंबा समय लगने वाला है। लेकिन मैं एक चीज क्लियर कर दूं, देखिए सब कुछ ये युद्ध क्या दिशा लेगा वो NATO की जो मीट हो रही है आज होने वाली है, उस पर निर्भर करेगा। वो एक पॉजिटिव स्टांस लेते हैं बातचीत का तो उससे युद्ध में कमी आएगी, और अगर वो एग्रेसिव स्टांस लेते हैं कि हम यूक्रेन को और हथियार देंगे और हम बड़ी चीजें भेजेंगे, तो युद्ध और प्रचंड होगा और आने वाले दिनों में और लोग यहाँ हताहत होंगे और लोग मरेंगे। दूसरा मैं एक चीज क्लियर कर दूं NATO के बारे में। अमेरिकन के जो प्रेसिडेंट है बाइडेन का आने का एक और मकसद है, और वो है जो दरार पड़ रही है NATO देशों में, ये किसी कोई बात नहीं कर रहा है। हंगरी ने साफ मना कर दिया है कि वो अमेरिकन सैनिकों को अपनी जमीन पर नहीं आने देगा, ना उनके नए हथियार डिप्लॉय करने देगा। हंगरी NATO का एक हिस्सा है और उसकी सीमा यूक्रेन से लगती हुई है। इसका परसों स्टेटमेंट आया है यूक्रेन के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का, ये बोलते हुए, हंगरी की आलोचना करते हुए। तो प्रेसिडेंट बाइडेन का एक बड़ा कारण आने का यह भी है कि वो एक यूनिटी दिखा सकें कि सारे NATO देश एकजुट हैं, जो कि ग्राउंड पर नहीं है इस वक्त, उनके बीच में दरारें हैं और इन दरारों को भरने का भी एक बड़ा कारण है कि जो बाइडेन यहाँ यहाँ आ रहे हैं और ये बहुत जरूरी है। अगर NATO में बिखराव दिखेगा तो रूस और एम्बोल्डन होगा और उसका जो हमला है और तेज होगा। श्वेता।
गीता, एक तो तरफ ये बात हो जाती है कि क्या सचमुच में जो जैविक हथियार हैं या फिर परमाणु युद्ध की अगर हम बात करते हैं तो उसकी कोई गुंजाइश लगती है या सिर्फ एक हवा क्रिएट किया जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ रूस के अगर अगर क्रेमलिन के प्रवक्ता पहले दिन कहते हैं कि हम हमारे अधिकारों पर बात आएगी तो हम परमाणु से नहीं हिचकेंगे, आज एक बार फिर अगर उनके उपराजदूत की तरफ से कह दिया जाता है इसी तरह की बात, तो ये कितना बड़ा खतरा और कितना हकीकत के करीब खतरा है ये परमाणु युद्ध?
देखिए श्वेता, हकीकत के करीब है या नहीं वो NATO के डिसीजन पर है। ऐसा लगता नहीं है कि NATO या वेस्ट ये चांस लेना चाहता है और इसीलिए यूक्रेन को अभी तक अपनी लड़ाई अकेले लड़नी पड़ रही है। लेकिन अगर हम रूस की बात करें, बहुत कम देश है श्वेता जिन्होंने नो फर्स्ट यूज पॉलिसी अपनाया है, भारत उनमें से एक है। रूस ने कहीं नहीं कहा है कि वो नो फर्स्ट यूज पॉलिसी को, को, को मानता है और इसीलिए जब वो थ्रेटन कर रहा है वो थ्रेट रियल है। इसीलिए वेस्ट काफी डरा हुआ है कि अगर वो कदम बढ़ाता है यूक्रेन की तरफ तो थर्ड वर्ल्ड वॉर होगा। रूस ये नहीं कह रहा श्वेता कि वो न्यूक्लियर वेपन्स यूज करेंगे, वो ये कह रहा है कि अगर थर्ड वर्ल्ड वॉर होता है तो वो न्यूक्लियर होगा, चाहे वो रूस की तरफ से हो चाहे वेस्ट की तरफ से हो, होगा न्यूक्लियर वॉर। तो ये थ्रेट ही काफी बड़ा है और इस पर इसी वजह से NATO और NATO एलाइज और वेस्ट को बैठकर बात करने की जरूरत पड़ रही है। तीन बड़े इंपॉर्टेंट मीटिंग्स की बात की आपने, NATO, G-7, European Union. और अभी तक अगर आप देखें जो बायलैटरल मीटिंग पोलैंड में होगा, पोलैंड ने ऑलरेडी रुख बदल लिया है। यूरोप में काफी सारे देश हैं जो, जो ऑलरेडी रुख बदल चुके हैं। सब ये चाहते हैं कि निगोशिएटेड पीस सेटलमेंट हो। तो डिवाइडेड हाउस है यूरोप, डिवाइडेड हाउस है वेस्ट, और वहीं पर अगर आप देखें रूस इसलिए यूक्रेन पर प्रेशर बनाए हुए है कि आप जो हम मांग रहे हैं वो दे, या वरना इसी तरीके से बमबारी सहते रहे।
तो गौरव, जब हम देखते हैं मॉस्को की ये तस्वीरें तो वहां पर जिंदगी सामान्य नजर आती है, लेकिन जितने पश्चिमी देश हैं, NATO संगठन हो गया, उन सबको प्रतिबंध ही प्रतिबंध इसका एकमात्र उपाय नजर आ रहे हैं। कुल मिलाकर ये जो तीन बैठकें हैं, कुल मिलाकर जो बाइडेन का पोलैंड दौरा है, उसमें से कैसे निकलेगा निष्कर्ष अगर रूस में वाकई स्थितियां ऐसी हैं जैसी कि हम तस्वीरों में देख रहे हैं? ऐसा भी नहीं है कि हम तस्वीर नहीं देख रहे हैं, सुनी सुनाई बातें कह रहे हैं, लोग अपने मुंह से कह रहे हैं ये बातें।
और यही पश्चिम पश्चिमी देशों की सबसे बड़ी समस्या है। रूस के पास जो तुरुप का इक्का है वो उनकी गैस ईंधन की सप्लाई और गैस की सप्लाई है, जिसके बिना यूरोप का काम नहीं चलेगा इस समय। और जो पलटवार किया है रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने, जिन्होंने कहा कि ठीक है हम आपको गैस तो सप्लाई करेंगे क्योंकि हम एक रिस्पेक्टेबल कंट्री है जो बिजनेस को ऑनर करते हैं, अपने कमिटमेंट को ऑनर करते हैं, लेकिन आपको पेमेंट रूबल में करना पड़ेगा। अब इससे पश्चिमी देश घबरा रहे हैं, वो रूबल में कैसे पेमेंट करेंगे? वो अब तक डॉलर में पेमेंट होता था। डॉलर को अगर वो अलग करना चाहते हैं रूस के राष्ट्रपति और इस तरह से अगर करने में सफल होते हैं तो ये लॉन्ग टर्म में अमेरिका के लिए ही झटका होगा। चाइना के साथ भी अब रूबल युआन में ट्रेड की बात हो रही है, भारत के साथ रूपी रूबल ट्रेड की बात हो रही है, तो डॉलर एक करेंसी के रूप में और कमजोर पड़ती जाएगी इस परिस्थिति में। ये रूस की तमन्ना है और रूस लगातार ये कह रहा है कि 2008 और 2014 में जो प्रतिबंध हम पर लगे थे उसके बाद हमने बहुत कुछ सीखा कि इन प्रतिबंधों के साथ कैसे जीना है और हम उसमें और सुधार कर रहे हैं और अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए वो लगातार बढ़ते रहेंगे। और वो ये जानते हैं कि उनका लक्ष्य अगर राष्ट्रपति राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की को हटाना और यहाँ यूक्रेन की सेना को डीनाजिफाई करना या डीमिलिटराइज करना है तो वो उस लक्ष्य की प्राप्ति में काफी आगे तक बढ़ गए हैं। पोलैंड और हंगरी घबरा रहे हैं कि अगर अमेरिका केवल इसी तरह जबानी जमा खर्च करता रहा या केवल हथियार देता रहा तो उससे अमेरिका का तो कुछ लाभ हो जाएगा, लेकिन इन देशों को लॉन्ग टर्म में नुकसान हो सकता है। ये आर्थिक अपनी उन्नति चाहते हैं, रूस के साथ दुश्मनी मोल लेना नहीं चाहते, क्योंकि रूस एक बहुत बड़ी महाशक्ति है। ऐसी परिस्थिति में दो बातें होंगी इस बैठक में, चाहे वो G-7 हो, चाहे European Union की बैठक हो या NATO हो। जो आर्थिक प्रतिबंध होंगे वो इंडिविजुअल्स पर भी लगेंगे, बड़े प्रतिबंध लगेंगे इंडिविजुअल्स पर, ओलिगार्क्स पर, ताकि पुतिन पर दबाव बने। पहली बात। दूसरी बात, आर्थिक सहायता पोलैंड की और यूक्रेन की और सैन्य सहायता यूक्रेन और पोलैंड की, इससे क्या रूस रुकेगा? नहीं रुकेगा, लेकिन ये डिफेंसिव मेजर्स वो लेने की बात कर रहे हैं। बहुत अहम बैठकें आज भी और कल यहां वॉर्सो में भी। श्वेता,
और जिन्हें लड़ना है वो तो देश यूक्रेन ही है। तो राजेश, हम उस सैन्य मदद की बात तो यहां पर है नहीं, लेकिन सैन्य उपकरणों की मदद हो गई या ह्यूमैनिटेरियन एड हो गया, पैसों की बात हो गई, पर क्या ये जो युद्ध लंबा खिंचता जा रहा है, एक महीना होने को आ गया, इसके आगे खिंचेगा तो क्या केवल रूस पर दबाव है? यूक्रेन की, की भी तो इच्छा शक्ति उतनी ही टूटती है। आप एक रेगुलर आर्मी नहीं, आप उस मिलिशिया, उस टेरिटोरियल आर्मी के साथ भी उस युद्ध के मैदान में हैं।
देखिए श्वेता, ये बहुत से एनालिस्ट बोल रहे हैं और वेस्टर्न स्पोक्स पर्सन बोल रहे हैं कि अमेरिका युद्ध चार दिन में खत्म करना चाहता था, तीन दिन में खत्म करना चाहता था, ऐसा नहीं है। पहली बात, ये कभी भी रूस ने ना तो ये मंशा जाहिर की है, ना उन्होंने किसी उनके एक्शन से लगता है कि उनका पूरे यूक्रेन पर कब्जा करने का कोई इरादा था। उनके पॉलिटिकल और मिलिट्री ऑब्जेक्टिव्स बिल्कुल क्लियर थे और उसमें ना तो जेलेंस्की को हटाना शामिल था, ना पूरे यूक्रेन पर कब्जा करना शामिल था। अब ये युद्ध जितना लंबा चलेगा, आप गीता मोहन की रिपोर्ट आपने देखी, मॉस्को में सिचुएशन नॉर्मल है, लेकिन यहाँ नॉर्मल नहीं है। यहाँ के लोग लगातार अपना घर बार छोड़ के रिफ्यूजी बन रहे हैं, इंटरनली डिस्प्लेस्ड हो रहे हैं, बिल्डिंगें तबाह हो रही हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो रहा है। जितना लंबा युद्ध चलेगा युद्ध, और रूस ने इसकी तैयारी कर ली है। देखिए, मैं आपको मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से बता दूं, रूस ने ये तैयारी कर ली कि अगले ये पचास दिन युद्ध चलता है या पांच महीने भी चलता है, वो तैयार हैं और उन्होंने ऐसी तैयारी की है कि उनके सैनिक कम से कम हताहत हों, वो प्रेशर बना के रखें। और उन्होंने कैसा किया है, ये मेरे को इन्फॉर्मेशन कहां से मिले मैं बताता हूं आपको। कीव के चारों तरफ उन्होंने ट्रेंचेस बनाने शुरू कर दिए, मोर्चे बनाने शुरू कर दिए हैं। ये परमानेंट मोर्चे हैं। मोर्चे इसलिए बनाए जाते हैं कि अगर आपके ऊपर हमला हो तो आप बर्दाश्त कर सकें। अगर यूक्रेनी फौज अभी मोर्चे में हमला करेगी तो रूसी फौज तैयार है, उनको अंदर घुस नहीं, ना कीव के अंदर घुसेंगे, वो बाहर ही रहेंगे और दबाव लगातार बना के रखेंगे और ये दबाव जो है यूक्रेन को तोड़ डालेगा। आज नहीं तो दो महीने बाद, दो महीने नहीं तो पांच महीने के बाद रूस को इससे खास फर्क पड़ने वाला नहीं है। उन्होंने सिर्फ अपनी सप्लाई लाइंस जो हैं, जो रसद आ रही है, चाहे वो बेलारूस से आ रही हो चाहे रूस से, उसको मेंटेन करके रखना है और उसमें खास बाधा नहीं पड़ रही है। अमेरिका उसके ऊपर बमबारी नहीं करेगा जिस प्रकार रूस बमबारी कर सकता है कोई भी इक्विपमेंट जो पोलैंड से यूक्रेन के अंदर आ रहा है। तो आप फर्क समझ रहे हैं, रूस इस वक्त बहुत मजबूत स्थिति में है, मिलिटरीली, डिप्लोमेटिकली एज वेल। अभी अमेरिका ने पूरी कोशिश की है कि रूस को जी ट्वेंटी समिट से निकाल दिया जाए, लेकिन चीन ने इस पे वीटो कर दिया है। चीन ने बोला है कोई भी देश को अधिकार नहीं है दूसरे देश को जी ट्वेंटी से निकालने का, और पुतिन अभी पर्सनली जी ट्वेंटी की मीट अटेंड करेंगे। श्वेता
जी, तो राजेश जिस तरह से बता रहे हैं कि कीव को प्रोटेक्ट करने के लिए क्या कोशिशें की गई, ट्रेंचेस बनाए गए, ये सारी चीजें हैं। हम आपको दरअसल जमीन की वो हकीकत भी दिखाते हैं और वो तैयारियां भी दिखाते हैं आपको जो यूक्रेन की तरफ से की जा रही हैं। कितनी जरूरी हो जाएंगी वो समझ में नहीं आता, क्योंकि रूस अपनी जिस लक्ष्य को लेकर निकला है वो उसका लक्ष्य लगातार आगे बढ़ रहा है और सध रहा है। पर वो तैयारियां कैसे की जा रही थी उसकी ये रिपोर्ट जरा देख लीजिए। युद्ध की भूमि का जो अंतिम मोर्चा होता है, जहां से सीधे मुकाबला होता है, वो एक ट्रेंच होता है। इस समय हम वहीं पर मौजूद हैं। रूसी सेना सामने, यहां पर यूक्रेन की सेना, और आमने सामने की जंग की अंतिम घड़ियां अब गिनी जा रही हैं। ये एक ट्रेंच है जहां पर हम बातचीत करते हैं, जानते हैं कि किस तरह से तैयार है। How prepared are you sir for this Battle that has been ongoing at other areas, but now Kyiv is immediately threatened with the, with the Russians in Brovary.
Yes, uh, Kiev not so far, not so, uh, but and the Russian uh, more close, more close every time. But we ready, we wait him, no problem.
But we saw shelling in civilian areas. Uh, the normal people, the public are being targeted.
Uh, yes, and um, you know we not stay in uh, uh, directly in village because we know uh, Russian uh, soldiers he, he not see you uh, civilian or you military he shoot mm, shoots uh, yes and uh, we have decision uh, stay uh, outside from village.
Uh, is it very cold at night? यूक्रेन में जंग छिड़ी है, मॉस्को में जंग का रिमोट कंट्रोल है। इन दो देशों की लड़ाई में एक तीसरा देश है जो चिंता और आशंका के साथ यूक्रेन की बर्बादी देख रहा है, वो देश है पोलैंड। पोलैंड को डर है कहीं वो भी पुतिन की विस्तारवादी नीतियों के निशाने पर ना आ जाए। यूक्रेन से सटे पोलैंड बॉर्डर पर अमेरिका ने अपने सैनिकों की तैनाती कर रखी है। देखिए पोलैंड से आज तक संवाददाता गौरव सावंत की ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।
पोलैंड की राजधानी वॉर्सो से लगभग 300 किलोमीटर दूर और यूक्रेन की सीमा से महज 50 किलोमीटर दूर अगर आप इस इलाके को देख रहे हैं, ये मोकरे जामोश का इलाका है। अमरीकी सेना के सिपाही, उनकी बख्तरबंद गाड़ियां और बड़ी संख्या में बख्तरबंद गाड़ियां, उनके रेडार और कुछ और डिफेंस का सामान अभी यहां लाया गया है। अगर आप ठीक मेरे पीछे यहां पर देखें तो इस पूरे इलाके को घेर लिया गया है। वो जो हरे हरे टेंट नजर आ रहे हैं वहां पर अमेरिका के सिपाही अभी यहां तैनात किए गए हैं। क्या वो एक नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के देशों के युद्धाभ्यास के लिए आए हैं? ये सिपाही 15 फरवरी के बाद से आना शुरू हुए थे, लेकिन मार्च के पहले हफ्ते में बड़ी संख्या में इनकी तैनाती यहां यूक्रेन की सीमा से महज 50 किलोमीटर दूर कर दी गई है। ये मोकरे जामोश का इलाका है, वो ये वो एयरफील्ड है और यहां पर चाहे वो सरफेस टू एयर मिसाइल्स की बात हो, बख्तरबंद गाड़ियों की बात हो और मिलिट्री हार्डवेयर की बात हो और सिपाहियों की, अमेरिकी सिपाहियों की तैनाती की बात हो, वो यहां की जा रही है। इसका उद्देश्य क्या है? क्या ये एक अमेरिकन NATO एक्सरसाइज के लिए यहां पर ये सिपाही आए हैं या फिर जो तनाव रूस के साथ लगातार बढ़ता जा रहा है उस दृष्टि से यहां की सुरक्षा को और सुदृढ़ किया जा रहा है? अभी अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन भी पोलैंड आएंगे, वॉर्सो में उनकी मुलाकात होगी पोलैंड के राष्ट्रपति के साथ। पोलैंड ने मांग की है कि उसे न केवल अधिक संख्या में एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमान अमेरिका से चाहिए, बल्कि उसने Patriot surface to air missile system की भी मांग की है। तो क्या इन इलाकों में वो मिसाइल सिस्टम भी तैनात किया जाएगा, ये बड़ा प्रश्न है। कैमरामैन ललित जोशी के साथ गौरव सावंत, मोकरे जामोश, पोलैंड, आज तक।
ये खास कवरेज हमारे तमाम संवाददाता आपके लिए लेकर आते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया राजेश पवार, गीता मोहन, गौरव सावंत इस पूरी बातचीत के लिए।